हेलो दोस्तो अगर आपके फोन पर यहाँ पर केंडी क्रस सागा का जो गेम है वो यहाँ पर डाउनलोड नहीं हो रहा है तो फिर आप लोग इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो यहाँ पर दोस्तो जैसे ही मैं इसको डाउनलोड करने की कोसिस करता हूँ इस्टॉल करने की कोसिस करता हूँ तो यह गेम जो इस्टॉल नहीं होता है तो इसके लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा इसके लिए दोस्तो आप लोगों को सबसे पहले तो अपने फोन पर setting को open करना है उसके बाद यहाँ पर आप लोग को application वाले option पर आना है उसके बाद यहाँ पर आप लोग को manage application पर click करना है और उसके बाद यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर इस तरीके से play store search कर लेना है play store को search करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाई देता है तो उसके बाद यहाँ पे आपको Google Play Store का option आएगा तो यहाँ पे आपको click करना है उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आप लोग यहाँ पे storage पे जाईए और इसका data आप लोग यहाँ पे clear catch-up कर दीजिए उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है यहाँ पे आप लोगों को restricted data uses का option आता है यह वाला तो आप लोगों को यहाँ पे click करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको mobile data का जो option है उसको इस तरीके से enable करके okay करना है तो यहाँ पे दोस्तो अगर आप लोग इस तरीके से अपने phone पर setting करेंगे उसके बाद अगर आप लोग यहाँ पे candy crush game को install करने की कोशिस करेंगे तो यहाँ पे यह जो game है वो आपकी phone पर install हो जाएगा guys यहाँ पे आप देख सकते हैं तो फिर हाल के लिए मैं इसको cancel कर देता हूँ तो अगर आपके phone पर यह problem आ रही है तो आप लोग यहाँ पे इस तरीके से इस problem को solve कर सकते हैं तो अगर यह video आपको अच्छा लगा हूँ तो like कर दिजिए और channel को subscribe भी कर लिजिए तो चलिए guys मिलते हैं नेश्ट वीडियो में